हेलो दोस्तों, मैं हूं नसीरुद्दीन और स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। आज मैं बात करने वाला हूं कि कोरोना वायरस इन्फेक्शन अगर हो जाए तो कोविड 19 में क्या खाएं, कोविड 19 से इन्फेक्टेड पेशेंट क्या खाए ताकि जल्दी से जल्दी वो पेशेंट रिकवर हो जाए, जल्दी से जल्दी वो पेशेंट ठीक हो जाए। इसी के ऊपर बात करने वाला हूं। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, हो सके तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। देखिए, मुझे जब कोरोना वायरस हुआ था, जब मैं इन्फेक्टेड हुआ था कोरोना वायरस से, तो शुरू में कुछ भी अच्छा नहीं लगता था, ना सूंघने ना सूंघने में कोई खुशबू आती थी, ना फिर स्वाद में कुछ अच्छा लगता था। कुछ भी खाओ तो लगता था उल्टी हो जाएगा, कुछ भी स्वाद में ठीक नहीं लगता था, चाहे वो दाल हो, चावल हो, रोटी हो, सब्जी हो या फिर फल हो, कुछ भी अच्छा नहीं लगता था। मगर फिर भी आपको ऐसी कंडीशन आए तो आपको दाब चाप के अपने मन को मारकर एक रोटी, दो रोटी, थोड़ा सा Daal chawal, थोड़ा सा कुछ ना कुछ आपको खाना ही है, आपको खाने को स्टॉप नहीं करना है। अगर आप स्टॉप करते हैं तो बहुत बड़ी दिक्कत आ जाएगी। अब बात करते हैं खाएं क्या जल्दी से रिकवर होने के लिए। देखिए, कोरोना वायरस में डॉक्टर जो है ना, पेशेंट को Daal chawal खाने की सलाह दी जाती है। Daal chawal खाने की बहुत ही ज़्यादा सलाह देते हैं। क्यों? Daal chawal में देखिए, दाल में लाइसिन पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, विटामिन पाया जाता है। तो ये सब भी जो है ना जरूरी चीज़ें होती हैं कोविड 19 पेशेंट को रिकवर होने के लिए, जल्दी से रिकवर होने के लिए। तो इसलिए आपको कोरोना वायरस से जब आप इन्फेक्टेड होते हैं या फिर कोई भी पेशेंट होता है तो उसको Daal chawal खाने की सलाह दी जाती है। खाने में तो ये हो गया Daal chawal. अब बात करते हैं फल की। फल में क्या खाएं? फल में आप सेब खा सकते हैं, papita खा सकते हैं, Moshambi का जूस पी सकते हैं या फिर आ, संतरा खा सकते हैं। जितने भी विटामिन सी वाले और जिंक वाले फल हैं ना, जो जिस फल से विटामिन सी की मात्रा बहुत ज़्यादा मिलता है, जिंक का मात्रा बहुत ज़्यादा मिलता है, तो आप वो सारे फल खा सकते हैं। तो उससे आपको डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा, आपके बॉडी में ताकत आएगी, आपको जितने भी न्यूट्रिशन की जरूरत पड़ेगी वो सभी भरी पूर्ति होगा आपके शरीर में और आप जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएंगे। और सभी जो है ना वो कोरोना वायरस का इन्फेक्शन, कोरोना वायरस इन्फेक्शन का सिम्टम वो ठीक हो जाएगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा फल पर कंसंट्रेट करने की कोशिश करें, फल खाने की कोशिश करें। फल में मैं सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी नंबर वन पर रखता हूं, वो है Moshambi, संतरा, अनार। ये तीनों फल मैंने बहुत ही खाया कोविड नाइन्टीन जब मुझे हुआ था, तो ये तीनों फल मैंने लगभग 10 से 5 दिन रेगुलरली एक दो एक दो करके खाया। और उसके साथ साथ में papita मैंने एक दिन छोड़कर एक दिन खाया और उसके बाद में सेब भी खाया। तो ये सारे फलें हैं जो कि आपको कोविड 19 से जल्दी से जल्दी रिकवर होने में मदद करता है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम जल्दी मिलेंगे। जय हिंद।